प्रेज द लॉर्ड. आप सबको जय मसीह की। मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ आज की सुबह दिखाने के लिए। एक और दिन परमेश्वर ने हम सबके जीवन में जोड़ दिया। हम परमेश्वर को कोटि कोटि धन्यवाद दें। एक नया संदेश लेकर मैं आपका दोस्त Pastor Raj Massey आपके सम्मुख उपस्थित हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Brother Raj Massey. आज का जो संदेश है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है उन लोगों के लिए जो पास्टर बनना चाहते हैं या जो पास्टर हैं। कुछ बातें हैं जो पास्टर लोगों में होनी चाहिए। एक छोटा सा किस्सा आपको पहले सुनाता हूँ कि एक पास्टर थे जिनको एक कस्बे में भेजा गया, उनकी संस्था ने उनको भेजा कि वहाँ पर जाकर लोगों को वचन सुनाए और उनका जीवन बदले। वहाँ पर रहे पास्टर जी कई महीनों तक, वर्षों तक वहाँ पर रहे और <clears throat> धीरे धीरे जब समय बीत गया, उनका कार्यकाल जब समाप्त हो गया तो फिर उनको वापस बुलाया गया, उनकी जगह दूसरे पास्टर को भेजा गया। तो जो दूसरे पास्टर जब वहाँ पर गए तो उन्होंने सबको इकट्ठा किया और फिर यीशु मसीह के बारे में बताया कि यीशु मसीह कैसे व्यक्तित्व के थे और बहुत सारी बातें यीशु मसीह के बारे में बताई, उनकी जीवनी के बारे में बताई, उनका स्वभाव कैसा था, उनका चरित्र कैसा था, वो किस प्रकार का मनुष्य था, किस प्रकार से उसने अपने आप को दे दिया, कैसे बातचीत करता था, ये सारी बातें, एक एक बात यीशु मसीह के बारे में उन पास्टर ने, जो, जो सेकंड दूसरे पास्टर थे उन्होंने उनको बताई। तो सब एक ही सुर में बोले, रुकिए पास्टर जी, कहीं आप उनकी बात तो नहीं कर रहे जो आपसे पहले यहाँ पर आए थे? समझ रहे हैं आप? इसका मतलब क्या है कि जो पहले वाले जो पास्टर थे उनका स्वभाव बिल्कुल प्रभु यीशु मसीह जैसा था, पोलाइट, नम्र। वही चीज़ परमेश्वर मुझ में और आप में चाहता है। अगर हम पास्टर बनने जा रहे हैं, अगर आप पास्टर बनने जा रहे हैं तो आज इस वचन को आप ज़रूर सुनिए, ये वचन आपके लिए है। मैं आपको आज पांच बातें ऐसी बताऊंगा जो हर एक पास्टर में होनी बहुत ज़रूरी है। अगर वो उस नहीं है बातें तो इसका मतलब हम पास्टर बनने के लायक नहीं हैं। तो बहुत महत्वपूर्ण संदेश है। मैंने पांच बातें निकाली, इससे ज़्यादा हैं बाइबल में, इससे ज़्यादा मैं जानता हूँ, लेकिन मैंने सिर्फ खास पांच बातें निकाली हैं जो यीशु मसीह के अंदर थी, वो बातें निकाली हैं। वो बातें अगर हमारे अंदर होंगी तो हम पास्टर बनने के लायक हैं, नहीं तो हमें सेवा करने का कोई भी हक नहीं है। तो बने रहिए मेरे साथ, पूरा संदेश सुनिए और इसे शेयर भी कीजिए ताकि और भी लोग, खास तौर से पास्टर लोग, इन बातों को जानें।
Praise the Lord. True Pearls में आज का सवाल है कि हमें कौन से दूध की लालसा करनी चाहिए। बाइबल कौन से दूध के विषय में बताता है कि हमें कौन से दूध की लालसा करनी चाहिए। जानते हैं तो कमेंट्स में लिख दीजिए, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में आपको इस सवाल का जवाब मिल जाएगा। हिंट के लिए बता दूं कि ये नए नियम से लिया गया सवाल है। Praise the Lord. ये मेरा नंबर है और ये नंबर है उन लोगों के लिए जिन्हें हमारे, हमारी बुक चाहिए, जो मेरी बुक है वो चाहिए अगर, तो ज़रूर इस नंबर पर आपको व्हाट्सअप करना है, लिखना है कि मुझे आपकी बुक्स चाहिए। पूरी जानकारी उसी समय आपको मिल जाएगी। और आपसे गुजारिश करता हूँ कि जो मेरा ड्रीम है, जो मेरा जो दर्शन है, उसे आगे बढ़ाने में, पूरा करने में मदद सहायता करें। प्रार्थना में लगे रहे कि परमेश्वर द्वार खोले और हम इस काम को जल्द से जल्द शुरू करें, क्योंकि मैं जानता हूँ कि परमेश्वर का काम है, इसे कोई भी रोक नहीं सकता। Praise the Lord. आइए एक छोटी सी प्रार्थना करेंगे, फिर आज के वचन में चलेंगे। प्रभु जी, मैं धन्यवाद देता हूँ आज की सुबह दिखाने के लिए और विनती करता हूँ प्रभु जी आज के वचन को भी शेयर करने मेरी मदद सहायता कर। मेरे होठों को, मेरे दिल दिमाग को छूकर ब्लेस कर, मेरी आत्मा और मेरा शरीर तेरे ही कब्जे में रहे, ताकि बोलने वाला मनुष्य नहीं बल्कि तेरा आत्मा हो। जो भी गूढ़ भेद की बातें आज के वचन में छिपी हैं प्रभु, वो हम पे प्रकट करना प्रभु जी। और जितने भी लोग इस वचन को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उन सब पर मैं तेरी आशीष बोलता हूँ प्रभु। हर एक को आशीषित कर, हर एक की रोग, बीमारी, चिंता, परेशानियां, दुख, तकलीफें, लड़ाई झगड़े, मनमुटाव, बांझपन, कर्जा, नशा, बेरोजगारी, कमी घटिया, बुरी बीमारी, तलाक की समस्याएं हर एक घर से, हर एक दिल, जिस्म, जान से, परिवार से दूर कर दे मेरे प्रभु, ताकि तेरे बच्चों के जीवन में अद्भुत काम हो और वो गवाही दें कि प्रभु यीशु मसीह ने हमारे जीवन में बड़ा काम किया है। बहुत से लोग मिर्गी के शिकार हैं, दौरे पड़ते हैं प्रभु जिनको, उन्हें भी तू चंगाई दे। बहुत से लोग जो एड्स के शिकार हैं मेरे प्रभु जी, कैंसर के शिकार हैं मेरे परमेश्वर, अल्सर है जिनके पेट में प्रभु जी, और पेट की तकलीफें ज़्यादा बढ़ती चली जा रही हैं प्रभु, तो उन सबको तू शिफा दे ताकि प्रभु जी वो तेरी महिमा करने पाए। बहुत से लोग खो गए हैं प्रभु, उनको अपनी निगरानी में उनके घरों तक पहुंचा ताकि उन घरों में भी आनंद मनाया जाए। मैं धन्यवाद देता हूं प्रभु, तूने मेरी प्रार्थना को सुनकर ग्रहण कर लिया है। प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। <clears throat> प्रेज द लॉर्ड। तो आइए आज के संदेश को शुरू करेंगे, लेकिन मैं आपको सबसे पहले ये बता दूं कि ये जो सब्जेक्ट है हमारा, ये हमारे बाइबल कॉलेज की बुक है एक, जो मैं लिख रहा हूँ, अभी लिखी नहीं है, और वो है धर्म गुरु। इसमें से लिया गया एक छोटा सा अंश है जो आज आपके सामने मैं शेयर कर रहा हूँ। धर्म गुरु यानी कि रिलीजियस जो हमारे जो लीडर हैं उनके बारे में। तो आइए सबसे पहले हम देखेंगे पहला पत्र दो अध्याय और उसके बीस पद से मैं पढ़ना शुरू करूंगा। पहले हम इसको पढ़ेंगे पूरा, मैं पढ़ के बताऊंगा आपको, उसके बाद धीरे धीरे एक एक बात को हम समझेंगे। तो आइए सबसे पहले देखते हैं बीस पद में क्या लिखा है। यहाँ लिखा है, क्योंकि यदि तुमने अपराध करके घूसे खाए बहुत जबरदस्त बात यहाँ पर पतरस ने लिखी है। यदि तुमने अपराध करके, गलती करके, गुनाह करके कोई दुख उठाया है, कोई तुम्हें मार रहा है, कोई दंडित कर रहा है, तो इसमें बड़ाई की बात नहीं है। लिखा है यदि तुमने अपराध करके घूसे खाए और धीरज धरा तो इसमें कोई बड़ाई की बात नहीं है। ये तो होगा ही, क्योंकि गलती करिए तो उसकी सजा तो मिलेगी ही मिलेगी। पर अब देखिए यहाँ पर कुछ बातें हैं जो पास्टर के लिए बहुत ज़रूरी है। लिखा है पर यदि भला काम करके दुख उठाते हो और धीरज धरते हो तो ये परमेश्वर को भाता है। हम पास्टर बनने जा रहे हैं या हम पास्टर हैं तो हमारे अंदर ये बातें होनी बहुत ज़रूरी हैं। क्या बात है वो कि हमें परमेश्वर को भाने वाले कार्य करने हैं। वो पांच बात मैं, वो पांच काम मैं आज आपको बताऊंगा जो पास्टर के अंदर होने बहुत ज़रूरी हैं। अगर नहीं है तो हम पास्टर नहीं हैं, हम सिर्फ ढोंग कर रहे हैं, हम दिखावा कर रहे हैं, हम भीड़ इकट्ठी कर रहे हैं, हम, अ, पैसा कमाने की जुगत में लग गए हैं, हम प्रोफेशनल हो गए हैं, हमने इस काम को बिजनेस बना लिया है। अगर ये पांच बातें हमारे अंदर नहीं है तो यहाँ पर शुरू से अब देखेंगे इक्कीस पद से सबसे पहली बात क्या लिखी है। यहाँ पर लिखा है और तुम इसीलिए बुलाए भी गए हो, है ना, हम बुलाए गए हैं क्योंकि मसीह भी तुम्हारे लिए दुख उठाकर तुम्हें एक आदर्श देकर गया, एक आदर्श देकर गया, एक एग्जाम्पल प्रभु यीशु मसीह ने हमारे सामने रखा है। वो बताया कि ऐसे करो। जैसे कि आपको याद होगा जब यीशु मसीह चेलों के पैर धो रहे थे तो कहा था कि ऐसे ही किया करो। यीशु मसीह ने प्रभु भोज में शामिल होकर कहा कि ऐसे ही किया करो। तो एग्जाम्पल रखे हैं प्रभु यीशु मसीह ने अपने दास दासियों के लिए कि ऐसे तुम्हें करना पड़ेगा तभी तुम जीत सकते हो। प्रभु यीशु मसीह में ये बातें थी। ये पांच बातें यीशु मसीह के बारे में यहाँ पर लिखी हैं, वो मेरे और आपके अंदर, हर एक पास्टर के अंदर होनी बहुत ज़रूरी है। अगर नहीं है तो सच बताता हूं कि हम पास्टर नहीं हैं, हम पास्टर नहीं हैं। लिखा है और तुम इसीलिए बुलाए भी गए हो क्योंकि मसीह भी तुम्हारे लिए दुख उठाकर तुम्हें एक आदर्श दे गया है कि तुम भी उसके चिन्ह पर चलो, तुम भी उसके चिन्ह पर चलो। आप पास्टर बनने जा रहे हैं तो आपको इस बात को ध्यान में रखना होगा, आपको यीशु मसीह के पद चिन्हों पर चलना पड़ेगा। जो आदर्श प्रभु यीशु मसीह ने दिया है उसको मानना पड़ेगा, उसी की तरह अपने आप को बनाना पड़ेगा, उसी की तरह अपने विचारों को रखना पड़ेगा, उसी की तरह अपने चरित्र को रखना पड़ेगा, उसी की तरह अपने स्वभाव को, अपने बोलचाल को, अपने उठने बैठने को, अपने, अ, चलने फिरने को रखना पड़ेगा। तभी हम परमेश्वर के सेवक या दास दासी कहलाएंगे।
तभी बन कहलाएंगे, नहीं तो नहीं कहलाएंगे। अब देखिए वो पांच बातें नीचे लिखी हैं और क्या है वो, बहुत ज़रूरी बातें हैं, नोट कर लीजिए इसको। और आपको अगर मौका मिले कहीं पर जहाँ पर पास्टर मीटिंग हो, वहाँ पर इस वचन को ज़रूर प्रचार कीजिएगा, ज़रूर प्रचार कीजिए, क्योंकि बहुत से पास्टर में ये गलतियाँ हैं। जरा से कोई हमें बोल देता है तो हमें बुरा लग जाता है, फिर हम चार बातें और बोलकर उसे छोटा बनाने करने की कोशिश करते हैं। बहुत से लोग तो वीडियो बनाकर यूट्यूब पर डाल देते हैं। तो ये पास्टर के काम थोड़ी है, ये तो एक संसारिक मनुष्य के काम है। जो संसारिक है वो ही ऐसे काम करते हैं कि किसी ने कुछ कह दिया, बुरा लग गया तो आपने चार बातें और उसको बोल दी। नहीं, यीशु मसीह की बात याद रखनी चाहिए कि यदि कोई एक गाल पर तेरे थप्पड़ मारे तो दूसरा भी उसकी ओर फेर दे। हम दूसरा तो फेरते नहीं, उल्टा पलट कर एक घूंसा मार देते हैं। अब देखते हैं वो पांच बातें कौन सी हैं। बाईस पद लिखा है, ना तो उसने पाप किया। पहली बात, ना तो उसने पाप किया। अब पाप की जब पाप का जब जिक्र आता है तो लोग सोचते हैं कि पाप तो व्यभिचार होता है, पाप तो मर्डर करना होता है। पाप ये ही नहीं है, पाप में तो बहुत सारी चीजें आ जाती हैं। पाप का अर्थ ही है परमेश्वर की अनाज्ञाकारिता करना। अगर बाइबल बताती है कि क्रोध मत करना, हम क्रोध कर रहे हैं तो हम पाप कर रहे हैं। ये परमेश्वर की आज्ञा कि तू क्रोध ना करना। मत्ती पांच अध्याय में हम पढ़ते हैं बीस इक्कीस बाईस आयत में कि तू क्रोध ना करना। क्रोध करते हैं तो पाप करते हैं, तो कहाँ व्यभिचार, कहाँ हत्या और कहाँ क्रोध नहीं करना ना, ये आज्ञा है। तो अगर इस आज्ञा का हम उल्लंघन कर रहे हैं तो हम पाप कर रहे हैं, हम पाप कर रहे हैं। घमंड के विषय में भी है बाइबल में लिखा हुआ, झूठ के विषय में भी है। तो ऐसी छोटी-छोटी बातें अगर हम कर रहे हैं तो हम पाप कर रहे हैं। और सबसे बड़ी बात बताऊं, प्रार्थना ना करना भी पाप होता है। तो यहां पर लिखी है, पहली बात मैंने आपको बताई है कि ना तो उसने पाप किया। ये बात हर एक पास्टर में होनी चाहिए कि वो पाप ना करे, यानी कि परमेश्वर की अनाज्ञाकारिता ना करे। जो परमेश्वर ने कहा है वही करना होगा। फिर बता दूं कि पाप का अर्थ जब आता है, बात अब जब आती है तो दिमाग में तुरंत क्या आता है, व्यभिचार, तुरंत क्या आता है, हत्या, है ना। ये पाप है, लेकिन वो भी पाप है जो छोटी-छोटी बातें, झूठ बोलना, क्रोध करना, जलन रखना, चिढ़ना, कुड़कुड़ाना, ये सब पाप है। तो ऐसी बातों से बचना होगा परमेश्वर के दास दासियों को बचना होगा, क्योंकि यहाँ पर प्रभु यीशु मसीह एक आदर्श देकर गए हैं और पांच बातें हमें बताते हैं। वो पहली बात क्या है कि हमें पाप नहीं करना, हमें पाप नहीं करना, यानी परमेश्वर की अनाज्ञाकारिता हमें नहीं करनी है। दूसरी बात क्या है, ना तो उसने पाप किया, दूसरी बात है ना उसके मुंह से छल की कोई बात निकली। छल कपट, छल कपट जो होता है झूठ से जुड़ा हुआ होता है। जो झूठे लोग होते हैं वही छल करते हैं। ये चीज हमको अलग रखनी पड़ेगी अपने से, या हमें इन चीजों से अलग होना पड़ेगा। या हम पास्टर बनने जा रहे हैं या पास्टर की ट्रेनिंग ले रहे हैं या हम खुद पास्टर हैं, तो हमें इन चीज़ों को छोड़ना पड़ेगा अगर ये बातें हमारे अंदर हैं तो, क्योंकि अगर ये बातें हमारे अंदर हैं तो हम ग्रहण नहीं किए जाएंगे। हम लाख प्रचार कर लें, हम बहुत अच्छे बाइबल टीचर हैं, हम बहुत अच्छे प्रीचर हैं, हम बहुत अच्छा वचन का ज्ञान रखते हैं, लेकिन अगर ये बातें हमारे अंदर है तो हम परमेश्वर के योग्य नहीं है, क्योंकि ये बातें परमेश्वर को नहीं भाती। अनाज्ञाकारिता परमेश्वर को नहीं भाता, छल की बातें परमेश्वर को नहीं भाती। तीसरी बात क्या है, तेईस आयत का पहला हिस्सा, ये बहुत बड़ी बात है। वो गाली सुनकर गाली नहीं देता था। वो गाली सुनकर गाली नहीं देता था। कौन? प्रभु यीशु मसीह। इसका मतलब क्या है? प्रभु यीशु मसीह ने गालियां सुनी है, गालियां सुनी है। हम यहां पर क्या करते हैं, कोई हमें छोटी सी गाली देता है, हम बड़ी बड़ी गालियां उसके ऊपर फेंकते हैं। यहां तक कि कोई हमें शैतान भी कह देता है, हम कहते हैं तू शैतान का बच्चा है। ये पास्टर के काम थोड़ी है। यहाँ पर एक एग्जाम्पल रखा है परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह ने, पतरस ने लिखा है कि ये चीज़ें मेरे और आपके अंदर होनी बहुत ज़रूरी है अगर हम पास्टर हैं तो। लिखा है वो गाली सुनकर गाली नहीं देता था। ये इसका मतलब क्या है? यीशु मसीह ने गालियाँ सुनी हैं, सुनी है गालियाँ। जब यीशु मसीह क्रूस पर लटके थे, थप्पड़ मारे हैं लोगों ने यीशु मसीह को और कहा है कि अगर तू भविष्यवक्ता है तो बता किसने तुझे थप्पड़ मारा। यीशु मसीह चाहते तो सेना की सेना यीशु मसीह की मदद करने के लिए आ जाती, लेकिन नहीं, यीशु मसीह मुझे और आपको बचाने के लिए चुपचाप से क्रूस पर लटके रहे। तीसरी बात क्या थी? गाली सुनकर गाली नहीं देता था। गाली नहीं देनी, यानी कि यहाँ पर तो गाली लिखा, बहुत सारी बातें लोग हमें बुरा भला कहते हैं तो हम पलट कर उन्हें बुरा भला ना कहने लग जाए, बल्कि क्या कहें, परमेश्वर आपको आशीष दे, खुश रहो। ये होता है मसीही जीवन, इसी को कहते हैं क्रिश्चियनिटी। यही ईसाइयत है, यही मसीहत है कि हम गाली सुनकर गाली ना दें, पाप ना करें, छल की बात हमारे मुंह से ना निकले। चौथी बात है, और दुख उठाकर किसी को धमकी नहीं देता था। मैं देख लूंगा तेरे को, तेरे को तो लोग ढूंढ रहे हैं, देख लूंगा तेरे को ना, ऐसी बातें हमारे मुंह पर शोभा नहीं देती, क्योंकि हमारे मुंह से क्या निकलते हैं? प्रभु यीशु मसीह के वचन। हमारे मुंह से निकलता है परमेश्वर का वचन, हमारे मुंह से निकलता है प्रभु यीशु मसीह का पवित्र नाम, हमारे मुंह से निकलता है परमेश्वर का पवित्र वचन। तो क्या हम धमकियां दें, हम गालियां दें? इसी मुंह से हम गालियां दें, इसी मुंह से हम आराधना करें, इसी मुंह से हम लोगों को धमकियां दें, इसी मुंह से हम प्रचार करें? ये परमेश्वर को नहीं भाएगा। ये बहुत खतरनाक बातें हैं पास्टर लोगों के लिए, क्योंकि न्याय तो हम ही से होगा, शुरुआत तो हमसे ही है, हम ही पकड़े जाएंगे। कोई भी परफेक्ट नहीं है। लोग समझते हैं ना, अगर अपने आप को हम परफेक्ट हैं तो सब देखा जाएगा, जब न्याय का समय आएगा तब पता चलेगा कि कौन कहाँ खड़ा होगा। चौथी बात मैंने बताई है कि वो धमकी नहीं देता था। लिखा है गाली सुनकर गाली नहीं देता था और दुख उठाकर किसी को भी धमकी नहीं देता था। दुख उठाया यीशु मसीह ने, क्रूस का दुख नहीं उठाया यीशु मसीह ने हमसे ज़्यादा। इब्रानियों की पत्री कहती है कि तुम्हा-, तुमने दुखों से लड़ लड़ के ऐसा दुख नहीं उठाया कि तुम्हारा ब्लड बहा हो, खून बहा हो, वो तो यीशु मसीह ने कहा है। पांचवी बात, और अपने आप को सच्चे न्याय के हाथ में सौंप देता था। ये सबसे बड़ी बात है कि अगर आपको कोई गाली दे रहा है, आपको कोई शैतान बोल रहा है, आपको कोई, अ, अ, झूठा बोल रहा है, आपको साथ कोई बदतमीजी कर रहा है, तो वहाँ पर हमने अपने आप को परमेश्वर के हाथों में सौंप देना है। यीशु मसीह क्रूस पर लटके हैं, ध्यान दीजिएगा इस बात पर और सोचिए, यीशु मसीह क्रूस पर लटके हैं और लोग उनको थप्पड़ मारा खींच के और कहा बता किसने तुझे मारा है, अगर तू भविष्यवक्ता है तो। कपड़े फाड़ लिए, बांट लिए आपस में, थूक रहे हैं लोग उसके ऊपर। यीशु मसीह ने क्या कहा? अपने आप को सच्चे न्याय के हाथ में सौंप दिया और हाथों को उठाकर कहा, हे पिता इन्हें क्षमा कर, क्योंकि ये जानते नहीं कि ये क्या करते हैं। ये स्वभाव हमारा होना चाहिए। ये पांच बातें यीशु मसीह के अंदर थी जो हर एक पास्टर के अंदर होनी बहुत ज़रूरी है। मैंने पांच बातें निकाली हैं क्योंकि यहाँ पर लिखी हैं, वो यीशु मसीह के बारे में बताया, क्योंकि यीशु मसीह ये बातें बताकर हमें एक एग्जाम्पल देकर गए हैं और बाइबल इस बातों से भरी पड़ी है। नया नियम में पढ़ लीजिए आप, तीमुथियुस की पत्री में तीन अध्याय में, वहाँ पर सब कुछ लिखा है, सब कुछ लिखा है वहाँ पर कैसा होना चाहिए एक पास्टर को, एक अध्यक्ष को। और भी बहुत सारी बातें तीतुस में है, फिर तीमुथियुस में है। ये सारी बातें हमें समझाती हैं कि एक पास्टर का जीवन कैसा होना चाहिए। सबसे बड़ी बात, जो लोग बाइबल नहीं पढ़ते हैं वो मुझे और आपको पढ़ते हैं। जो बाइबल नहीं पढ़ते वो मुझे और आपको पढ़ते हैं। इस तरह से अगर हम इन पांचों बातों में संलिप्त हैं, हम पाप कर रहे हैं, हम छल की बातें कर रहे हैं, हम गाली के बदले गाली दे रहे हैं, हम धमकियां दे रहे हैं और अपने आप को सच्चे न्याय के हाथ में नहीं सौंपते, खुद ही न्याय करने के लिए बैठ जाते हैं, तो लोग हमें कहेंगे कि ये यीशु के लोग हैं। किसका नाम बदनाम होगा? प्रभु यीशु मसीह का। तो हमें कैसा बनना है? प्रभु यीशु मसीह के समान अपने आप को बनाना है। फिलिप्पियों दो अध्याय के पाँच पद में लिखा है, जैसा यीशु मसीह का स्वभाव था वैसा ही तुम्हारा भी स्वभाव हो। अपने हाथों को उठा के कहिए, प्रभु मुझे अपने जैसा बना दे, मुझे अपने जैसा बना दे प्रभु, ताकि मैं एक पास्टर होकर, तेरा दास होकर, तेरी दासी होकर प्रभु अपने जीवन को व्यतीत करूं। लोग मेरे जीवन से कुछ सीखें, ऐसा ना हो कि मेरे जीवन से वो ठोकर खाए। प्रभु यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। दोस्तों, हमें किसी के लिए भी ठोकर का कारण नहीं बनना। हम कितने ही बड़े टीचर हों, प्रीचर हों, कितने ही बड़े हम, अ, संस्था चलाने वाले हों, अगर हमारी ज़ुबान काबू पर नहीं है, अगर ये पांच बातें हमारे अंदर नहीं, हम तो परमेश्वर के योग्य नहीं है, क्योंकि ये बातें परमेश्वर को नहीं भाती। Praise the Lord. परमेश्वर इन वचनों के द्वारा हम सबको आशीष दे। यदि आज आपने कुछ नया सीखा है तो कमेंट्स में ज़रूर लिखिए और इस वचन को शेयर कीजिए और अपने व्हाट्सएप ग्रुप में जितने भी ग्रुप है जिसमें पास्टर लोग हैं वहाँ भेजिए, ताकि लोग जाने, पास्टर लोग जाने कि उनका जीवन कैसा होना चाहिए। एक पोलाइट जीवन, लोग आपको देखकर यीशु मसीह को जाने, ना कि आपको पहचाने कि ये Pastor Raj Massey है। नहीं, यीशु मसीह की पहचान हमसे होती है, हम उसे रिप्रेजेंट करते हैं। इसलिए हमें अपने जीवन को प्रभु यीशु मसीह के समान बनाने की ज़रूरत है। Praise the Lord. True Pearls में आज का सवाल है कि हमें कौन से दूध की लालसा करनी चाहिए। जानते हैं तो कमेंट्स में लिख दीजिए, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में आपको इस सवाल का जवाब मिल जाएगा। ये मेरा नंबर है और इस नंबर पर आप व्हाट्सअप करके मैसेज कीजिए कि मुझे आपकी बुक चाहिए, आपको पूरी जानकारी उसी समय दी जाएगी। और जो मेरा ड्रीम है उसके लिए prathna करते रहिए। बहुत जल्दी परमेश्वर बड़ा काम हमारे जीवन में करने जा रहा है। Praise the Lord. आपसे गुजारिश करता हूँ मेरे इन चैनल्स को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे, नया वीडियो, नई जानकारी बिना व्यवधान, बिना रुकावट के आपके पास पहुंच जाए। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और कमेंट्स बॉक्स में आकर मुझसे जरूर बातचीत कीजिए। Praise the Lord. आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलूंगा एक नए संदेश के साथ, एक नया वीडियो लेकर। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, लेकिन अपना और अपनों का ख्याल रखिए और ये वचन जो आज का वचन है अपने पास्टर तक ज़रूर पहुंचाइए। मैं ये नहीं कहता कि वो गलत होंगे, मैं ये चाहता हूँ कि अगर उनके पास ये वचन जाता है तो ये दूसरे लोगों तक पहुंचाने में कामयाब हो जाए। Praise the Lord. परमेश्वर आप सबको आशीष दे।